हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? rivers of India की सीरीज में आज हम अपना थर्ड लेक्चर लेकर आए हैं जो Ganga river system की सहायक नदियों के बारे में है, जिसमें आज हम गंगा की उन सहायक नदियों की चर्चा करेंगे या उन पर डिस्कशन करेंगे जो उसे राइट हैंड से आकर मिलती हैं, यानी कि राइट हैंड tributaries की आज हम बात करने जा रहे हैं। लास्ट लेक्चर में आपको याद होगा हमने गंगा की आ, पूरे कोर्स के बारे में पढ़ा था, उसके फॉर्मेशन के बारे में पढ़ा था। जैसे हमने देखा था कि गंगा, भागीरथी और अलकनंदा और कुछ सहायक नदियां मिलकर गंगा बना रही थी और फिर ये गंगा सारी मेजर सिटीज हमने देखी थी किन किन से गंगा बहती हुई जा रही थी और एट लास्ट फरक्का बैराज के बाद हमारी गंगा दो हिस्सों में आकर टूट जा रही थी, एक हुगली के नाम से जो वेस्ट बंगाल में चला जाता है और दूसरा पद्मा के नाम से जो बांग्लादेश में चला गया था। आज हम गंगा के बारे में क्या पढ़ने जा रहे हैं, इसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम गंगा की वो tributaries पढ़ेंगे जो उसके राइट हैंड साइड से, मतलब कि उसे दाएं तरफ से आकर मिलती हैं। गंगा जा रही हैं ऐसे तो, और जो राइट हैंड साइड से आ रही हैं वो सारी tributaries आज हम पढ़ने जा रहे हैं। आप हमें लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारी सारी नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलती रहे। साथ साथ आप हमें फॉलो कर सकते हैं Facebook, Twitter और Telegram पर, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से शुरू करते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये कि इस वीडियो में फुल ऑफ short tricks आपको दी गई हैं और बहुत आसानी से आपको सारी गंगा की सहायक नदी जो उसे दाएं तरफ से मिलती है वो भी याद हो जाएंगी, और साथ साथ सहायक की भी जो सहायक नदियां हैं, जैसे अगर हम जब यमुना की सहायक नदी के बारे में पढ़ेंगे जो चंबल है और उसकी सहायक जो इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं, जब हम उनके बारे में पढ़ेंगे तो वो भी आपको आसानी से याद हो जाएगा। तो इस वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से शुरू करते हैं right bank tributaries of Ganga के बारे में। अगर हम गंगा की right bank tributaries की बात करें, मतलब कि वो नदियां जो उसे दाएं तरफ से आके मिलती हैं, तो सबसे पहली जो मेजर नदी है वो आती है यमुना। आप देख सकते हैं मैप में कि इलाहाबाद में आकर यमुना से मिल रही है। उसके बाद अगर हम आगे चलें तो एक नदी मिलती है हमें तमसा नदी। फिर ये यूपी और बिहार के बॉर्डर को जब यमुना क्रॉस कर रही होती है तब उसे एक और दाएं तरफ से आकर एक सहायक नदी मिलती है, मतलब राइट हैंड साइड से, जिसे हम karmanasa नदी के नाम से जानते हैं। और फिर अगर हम उसे बिहार में ले जाएं गंगा को, तब हमें सोन, पुनपुन और फाल्गु इस तरह की नदियां मिलती हैं जो गंगा में आकर मिल रही होती हैं। तो अगर हम बात करें जो मेजर रिवर्स हमें आज पढ़नी है गंगा की राइट बैंक सहायक नदियों को लेकर, तो वो है यमुना, तमसा, karmanasa, सोन, पुनपुन और फाल्गु। बहुत आसान सी ट्रिक है जिससे आप इसे याद कर लेंगे, घबराइएगा बिल्कुल भी नहीं। चलिए, तो यमुना, तमसा, karmanasa, सोन, पुनपुन और फाल्गु किस तरह से आप आसानी से याद कर सकते हैं, जो इसके लिए ट्रिक है वो है कि यमुना तुमको कर्म सौंपूं फाल्गुन में। फाल्गुन आपको पता है महीना होता है, हिंदी में जब हम महीनों को बोलते हैं तो वो फाल्गुन है।
इसी तरह ये जो ट्रिक है वो यही बताती है, जैसे यमुना का मतलब क्या है, यहाँ पर यमुना तुमको कर्म सौंपूं फाल्गुन में, यानी कि यमुना से यमुना, तुमको का मतलब यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये तमसा नदी से है। कर्म का मतलब आप आसानी से निकाल सकते हैं, वो karmanasa नदी को बता रहा है। सौंपू का मतलब है सोन और पुनपुन नदी, और फाल्गुन मतलब फाल्गु नदी से है। तो देखिए कितने आसानी से पूरी जितनी भी नदियां गंगा को दाएं तरफ से मिलती हैं वो आपको एक लाइन में आसानी से याद हो गई हैं। वो क्या क्या हैं, यमुना तुमको कर्म सौंपू फाल्गुन में। तो चलिए अब हम जल्दी से शुरू करते हैं अपनी पहली गंगा की सहायक नदी से जो उसको आकर मिलती है यमुना में। साथ साथ एक और बात ध्यान रखिएगा, जितनी भी गंगा की राइट हैंड tributaries हैं, मतलब वो नदियां जो उसे राइट हैंड से आकर मिलती हैं, यानी कि दाएं तरफ से आकर मिलती हैं, वो सारी की सारी या तो किसी पठार से निकल रही होंगी या फिर मालवा के पठार से निकल रही होंगी, किसी पठार यानी कि प्लेटो से निकल रही होंगी, या फिर वो किसी रेंज से निकल कर आ रही होंगी, आ, कोई माउंटेन रेंज होगी उससे वो निकल रही होंगी। एक्सेप्ट इसमें सिर्फ हम एक ही गंगा की सहायक नदी को छोड़ सकते हैं जो उसे दाएं हाथ से आके मिलती है और जो किसी पठार और पहाड़ी या रेंज से ना निकल कर कहाँ से निकल रही है, हिमालय से आती है, जिसे हम यमुना के नाम से जानते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम जल्दी से यमुना के बारे में शुरू करते हैं। अगर हम यमुना को देखें सबसे पहले तो ये एक जनरल मैप है यमुना का। अगर आप सारे गंगा की जितनी भी सहायक नदियां हैं उन्हें हटा दें और सिर्फ यमुना को अगर देखें तो वो मैप कुछ आपको इस तरीके से दिखेगा। देखिए ये गंगा आ रही है, ओके, जो हमारी मेन रिवर है जिसकी सहायक नदियां हम पढ़ रहे हैं। मेन इंपॉर्टेंट रिवर जो उसकी आती है वो है यमुना, जो राइट बैंक से सबसे पहले उसे आकर मिलती है। और यमुना के साथ साथ इस मैप में आपको देखिए यमुना की सहायक नदियां भी दिखाई गई हैं। यमुना कहाँ मिलती है, उद्गम कहाँ होता है, ये हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी हम इस मैप में क्या देख रहे हैं कि यमुना कहाँ, जैसे गंगा में आकर मिल रही है, साथ साथ यमुना की कौन कौन सी मेजर सहायक नदियां हैं। तो अगर बात करें तो देखिए एक चंबल नदी है, फिर वहीं पर सिंध है, बेतवा है, केन है, ये सारी नदियां हो गई। साथ साथ एक और ध्यान दीजिएगा, यमुना की एक और इंपॉर्टेंट नदी है टोंस नदी। ध्यान दीजिएगा, अभी जब हमने आ, सारी गंगा की सहायक नदियां देखी, गंगा की सहायक नदी जो उसे दाएं हाथ से मिलती है, उसमें एक नदी आई थी तमसा नदी भी। तमसा नदी का भी दूसरा नाम टोंस है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। वो जो टोंस है वो आपको एक प्लेटो से मिलेगी कि वो एक पठार से निकल के आ रही है, जबकि ये वाली जो टोंस है ये यमुना की सहायक है और कहाँ से निकलती है, हिमालय से निकलती है। जो गंगा की सहायक नदी है तमसा नदी, जिसे हम टोंस कहते हैं, वो किसी पठार से निकलेगी, अभी हम आगे देखेंगे। वहीं जो यमुना की टोंस है ये कहाँ से निकलती है, हिमालय से निकलती है। तो don't be confuse between the Tons and the Tamsa, क्योंकि एक टोंस यमुना की भी सहायक है और एक टोंस गंगा की भी सहायक है, जिसे हम तमसा के नाम से जानते हैं। तो ये रही बात यमुना और उसकी सहायक नदियों की। साथ साथ अब सहायक नदियों को आप आसानी से याद कर सकते हैं। टोंस आपको पता हो, हो जाएगा आसानी से, यमुना की टोंस है एक जो यमुना के साथ ही आ, में से निकलती है, हिमालयाज में से ही जिसका उद्गम हो रहा है। बाकी जो चंबल, सिंध, बेतवा और केन है। इन्हें आप कैसे बहुत आसानी से इन्हें आप याद कर सकते हैं, चंबल, सिंध, बेतवा और केन को। यमुना की चेन, ध्यान दीजिएगा, यमुना की चेन, चंबल, सिंध, बेतवा, केन, कितनी आसानी से याद होगा। यमुना की चेन, देखिए यमुना एक चेन में चल रही है और उसमें क्या क्या आ रहा है, चंबल, सिंध, बेतवा और केन। देखिए कितनी आसानी से यमुना की ट्रिब्यूटरीज आपको पता चल गई हैं। आसान ट्रिक क्या थी, यमुना की चेन, चंबल, सिंध, बेतवा और केन। तो ये रही यमुना की सहायक नदियों की बात। अब हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। चलिए बिना देर किए जल्दी से हम क्या शुरू करते हैं, yamuna river system. अगर हम यमुना की बात करें सबसे पहले तो यमुना का अगर हम ओरिजिन देखें तो जो यमुना का ओरिजिन है वो कहाँ से होता है, यमुनोत्री ग्लेशियर से होता है। आपको याद होगा लास्ट लेक्चर में आपको बताया गया था कि यमुनोत्री से यमुना निकलती है और अगर उसका हिमानी का नाम बताएं यानी कि उसके ग्लेशियर का नाम हम बताएं तो वो क्या है, बंदरपूंछ पीक के पास से यमुनोत्री ग्लेशियर से यमुना हमारी निकलती है। और इसके लिए जो ट्रिक बताई गई थी वो क्या थी, जल्दी से मेरे साथ बोलिए, बंदर की पूंछ से यमुना निकलती है। जो लोग देख चुके हैं उन्हें ये ट्रिक पता होगी और जो पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए एक बार ट्रिक फिर से बता दी जा रही है। यमुना के लिए कैसे याद करेंगे, बंदर की पूंछ से यमुना निकलती। तो ये हो गया, देखिए आप देख सकते हैं मैप में यमुनोत्री, ये आपकी गंगा आ रही है और ये आपकी यमुना आ रही है यमुनोत्री होते हुए, और उसके बाद ये गंगा में आकर कहाँ मिल जाती है, इलाहाबाद, जहां आप अब किस नाम से जानते हैं इसे, प्रयागराज के नाम से भी जानते हैं। प्रयागराज की हिस्ट्री भी लास्ट लेक्चर में बता दी गई थी कैसे इसका नाम प्रयागराज पड़ा, क्योंकि यहाँ पर गंगा और यमुना का संगम है जिसे हम प्रयाग के नाम से भी जानते हैं। तो ये रही बात यमुना के उद्गम को लेकर यानी कि उसके ओरिजिन को लेकर और आखिर में वो कहाँ आकर मिल जाती है। बहुत ध्यान से देखिएगा इन फैक्ट्स को। तो सबसे पहले यमुना की बात करें तो ये एक लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी ऑफ इंडिया, ध्यान दीजिए यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी ऑफ इंडिया, मतलब भारत में जितनी भी नदियां पाई जाती हैं और उनकी जो सहायक नदियों की अगर हम बात करें, यमुना एक सहायक नदी है गंगा की, तो अगर हम सहायक नदियों के रेस्पेक्ट में यमुना को देखें तो भारत में जितनी भी सहायक नदियां पाई जाती हैं यानी कि जितनी भी ट्रिब्यूटरीज पाई जाती हैं उन सब में सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, यमुना, यानी कि लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है। दूसरी अगर हम बात करें तो ये सेकेंड लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है गंगा की। गंगा की अभी हमने सारी सहायक नदियां नहीं पढ़ी हैं, आज हम क्या देख रहे हैं जो उसको दाएं तरफ से मिलती हैं यानी कि जो उसकी right bank tributaries हैं, अगर हम उनमें देखें तो और जो गंगा की सारी सहायक नदियां, सारी का मतलब चाहे फिर वो लेफ्ट से मिलती हैं गंगा से, चाहे फिर वो राइट से मिलती हैं, अगर उसमें हम देखें सेकंड लार्जेस्ट जो है वो कौन सी है मेरी, यमुना। ध्यान दीजिएगा सेकंड लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है, लॉन्गेस्ट नहीं बताया जा रहा है, सेकंड लार्जेस्ट बोला जा रहा है। लार्जेस्ट का मतलब जब हम देख रहे हैं कि वो पानी कितना लेकर आती है, ये बात बताई गई थी लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट में डिफरेंस कैसे किया जा सकता है। लॉन्गेस्ट अगर हम बात कर रहे हैं इसका मतलब हम उस नदी की लंबाई देख रहे हैं कि वो कितनी बड़ी है। अगर हम लार्जेस्ट की बात कर रहे हैं इसका मतलब ये कि वो कितना पानी लेकर आ रही है विद रेस्पेक्ट टू दूसरी नदियां जो हैं। तो सेकंड लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है गंगा की, मतलब पानी के आ, कितना पानी वो लेकर चल रही है अगर उसमें हम देखें तो ये सेकंड लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है गंगा की। वहीं अगर हम बात करें ये कितने राज्यों से होकर आती है तो देखिए उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होता कि यमुना जो है वो हिमाचल प्रदेश से होकर भी जाती है। जी हाँ, यमुना हिमाचल प्रदेश से होकर भी गुजरती है। पोंटा साहिब जो जगह है वहां से यमुना हमारी गुजरती है और पोंटा साहिब कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। ध्यान दीजिएगा, यमुना कितने राज्यों से होकर गुजरती है? पांच राज्यों से, आप आसानी से याद कर सकते हैं। गंगा भी पांच राज्यों से होकर गुजरती थी और यमुना भी जो उसकी सबसे महत्वपूर्ण सहायक नदी है वो भी पांच राज्यों से यानी कि फाइव स्टेट से होकर गुजरती है। वो कौन कौन से हैं? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश। तो ये रही बात यमुना की। साथ साथ जब यमुना और गंगा एक दूसरे के पैरेलल फ्लो कर रही होती हैं तो उसको हम, उस प्लेन को हम क्या बोलते हैं, उस मैदान को हम क्या बोलते हैं? गंगा यमुना दोआब। जैसे पांच नदियां पंजाब बनाती हैं, जब पांच का दोआब हमने दे, पांचों का दोआब एक साथ अगर हम मिला दे तो वो क्या बन जाता है? पंजाब बन जाता है। इसी तरह जब दो नदियों के मैदान को हम बोलते हैं तो वो क्या बोलते हैं? दोआब बोलते हैं। पांच नदियों का मैदान पंजाब, दो नदियों का मैदान दोआब। पांच नदियां आप पढ़ चुके हैं सिंधु में। चलिए ये बात तो हो गई यमुना के फैक्ट्स को लेकर। और अगर हम देखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है यमुना के बारे में, क्योंकि पेपर में ये कई बार पूछा भी गया है। अगर हम बात करें, देखिए हथनी कुंड बैराज ये कहाँ पर है? हरियाणा में है। हथनी कुंड बैराज ही पूछा गया है किस नदी पर स्थित है, तो यमुना नदी पे आप आसानी से बता सकते हैं। किस स्टेट में है अगर वो पूछा जाए तो वो कहाँ पर है? हरियाणा में ये स्थित है। साथ साथ अगर हम बात करें कि हथनी कुंड बैराज से दो नहर भी निकाली गई हैं सिंचाई के लिए, इरिगेशंस के लिए। एक है वेस्टर्न यमुना कैनाल, दूसरी है ईस्टर्न यमुना कैनाल। मतलब एक जो पश्चिम की तरफ जा रही है, दूसरी जो पूर्वी की तरफ जा रही है। जो पश्चिम वाली है वो हरियाणा राज्य में है और जो पूर्व वाली है वो कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। तो ये इंपॉर्टेंट है, हथनीकुंड बैराज हरियाणा में है, जिससे दो सिंचाई के लिए नहर भी निकाली गई है, एक वेस्टर्न यमुना कैनाल और दूसरी ईस्टर्न यमुना कैनाल। साथ साथ अगर हम यमुना की बात करें, सिर्फ यमुना को लेकर चलें तो अभी हमने जैसे देखा कि यमुना जो है ये लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है भारत में, सबसे बड़ी सहायक नदी है। साथ साथ सेकंड लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है किसकी? गंगा की। वहीं अगर यमुना की हम लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी की बात करें, अभी हमने यमुना को देखा कि वो गंगा की सेकंड लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी थी, लेकिन अगर हम यमुना के रेस्पेक्ट में बात करें कि यमुना की सबसे लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी कौन सी है तो वो है टोंस।
ध्यान दीजिएगा, लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी की बात हो रही है, लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी की बात नहीं करी जा रही है। लार्जेस्ट मतलब पानी के बहाव को लेकर हो रहा है कि कितना पानी वो लेकर आ रही है, तो सबसे ज्यादा जो पानी लेकर आती है यमुना के केस में वो उसकी सहायक नदियों में से कौन सी है? टोन्स। लेकिन अगर आप बोलें कि यमुना की सबसे लंबी नदी कौन सी है, लंबी सहायक नदी कौन सी है, यमुना की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है, तो वो है चंबल, जिसे अभी हम आगे देखेंगे। अगर हम पानी के एरिया में देखें कि कौन सबसे, यमुना की सारी सहायक नदियों में सबसे ज्यादा पानी लेकर कौन आता है, तो वो है टोन्स, यानी कि वो उसकी लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है। अगर हम ये कहें कि यमुना की सबसे लंबी नदी कौन सी है, लंबी सहायक नदी कौन सी है, यानी कि लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी कौन सी है यमुना की, तो वो है चंबल, जिसे अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो ये तो कुछ फैक्ट्स हो गए यमुना के बारे में। साथ साथ जैसे हमने गंगा के में देखा था, जैसे गंगा एक महत्वपूर्ण नदी है, उसी तरह हमारी यमुना भी बहुत महत्वपूर्ण है। पांच राज्यों से होकर गुजरती है, फाइव स्टेट से होकर अभी हमने देखा। तो पेपर में पूछ लेता है कि कौन कौन सी सिटीज हैं जो यमुना के किनारे पर हैं, तो मेजर सिटीज के यहाँ पर मैंने आपको नाम दिए हैं, दिल्ली, नोएडा, मथुरा, आगरा, फिरोजाबाद, इटावा, हमीरपुर। आप आसानी से इन्हें देख सकते हैं, ये तो आपको पता भी होगा। चलिए तो अब आगे चलते हैं। ये बात हो गई मेरे यमुना के बारे में कि यमुना कहाँ से उसका उद्गम होता है, कहाँ से वो बहती है, किधर जाकर मिलती है गंगा में। साथ साथ उसके फैक्ट्स हमने देखे कि वो सेकंड लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है गंगा की और लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है भारत में अगर हम बात करें। अब आते हैं हम यमुना की सहायक नदियों को लेकर। सहायक नदी की ट्रिक क्या थी, जल्दी से मेरे साथ बोलिए, जिससे आपको फटाफट से रिवाइज भी होता रहे और याद भी रहे। तो ट्रिक क्या थी यमुना की सहायक नदियों को याद करने की? यमुना की चेन, चंबल, सिंध, बेतवा और केन। तो यमुना की चेन में कौन है? चंबल, सिंध, बेतवा और केन। लेकिन यहाँ पर दो और हमने याद करना है आपको। एक टोन्स जो अभी आपने मैप में देखी, भले ही छोटी है लेकिन देखिए लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी थी यमुना की वो, भले ही टोन्स क्या है, छोटी है, यमुना के साथ ही वो कहाँ से निकल रही है, हिमालय से निकल रही है, है छोटी लेकिन लंबाई में छोटी है, लेकिन वो पानी बहुत ज्यादा लेकर आती है। सबसे ज्यादा पानी अगर यमुना में है किसी नदी का तो वो किसका है, टोन्स नदी का। ध्यान रखिएगा इस बात को। दूसरी हिंडन नदी आप आसानी से याद कर सकते हैं, यूपी में अक्सर पूछ लिया जाता है, हिंडन के किनारे ही गाजियाबाद स्थित है, ठीक है। तो ये सारी हैं मेजर सहायक नदियां अगर हम यमुना की बात करें, जिसमें से हम जो पढ़ेंगे या जो हमें डिटेल में जाननी जरूरी है पेपर के लिए वो क्या है, चंबल, सिंध, बेतवा और केन। साथ साथ यमुना लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है गंगा की। ध्यान दीजिए बहुत सारे फैक्ट्स हैं, लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट में कंफ्यूज मत होइएगा। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से। यमुना की अगर हम बात करें तो यमुना सबसे लंबी सहायक नदी है गंगा की, लेकिन गंगा में सबसे ज्यादा पानी कौन लेकर आ रहा है, उसमें यमुना दूसरे नंबर पर आती है। पहले नंबर पर कौन आती है वो जब हम सारी सहायक नदियां पढ़ लेंगे तब आप आसानी से इसका आंसर दे पाएंगे। चलिए तो ये बात हो गई लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट को लेकर जब हम गंगा की बात कर रहे हैं। लेकिन जब हम यमुना में आ जाते हैं तो यमुना में सबसे ज्यादा पानी कौन लेकर आता है? टोंस नदी। और सबसे लंबी कौन सी सहायक है उसकी? चंबल। चलिए तो अब जल्दी से अब हम क्या करते हैं, चंबल को शुरू करते हैं। तो अगर हम चंबल की बात करें, अब देखिए हम गंगा की सहायक हमने यमुना पढ़ ली, अब हम यमुना की सहायक नदी पहले पढ़ने जा रहे हैं जो कौन सी है? चंबल है। पहले हम चंबल पढ़ेंगे, फिर चंबल के साथ साथ उसकी भी सहायक नदी पढ़ेंगे और फिर जो बाकी बची हुई हमारी यमुना की सहायक नदी है उन पर उन्हें देखेंगे, जिससे हमारा पूरा yamuna river system कवर हो जाएगा। चलिए तो अब हम शुरू करते हैं यमुना की जो मेन इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है, जिसे हम किस नाम से जानते हैं? चंबल के नाम से जानते हैं। आप देख सकते हैं चंबल यमुना में आके मिल रही है। तो जो चंबल का अगर हम उद्गम यानी कि इसके ओरिजिन की बात करें तो जो चंबल है ये हमारी विंध्य रेंज से निकलती है। जैसा कि मैंने बताया था ज्यादातर नदियां कहाँ से कहाँ से आ रही होंगी, या तो वो रेंजेस से निकल रही होंगी या फिर वो पठार से निकल रही होंगी। तो चंबल कहाँ से निकल रही है? विंध्य रेंज से निकलती है। विंध्य रेंज में अगर आप स्पेसिफिक लोकेशन जानना चाहें तो वो क्या है? जनपद हिल्स, मो हाईलैंड्स, विंध्य रेंज। यहाँ से हमारी चंबल नदी का उद्गम है। इसे याद कैसे करेंगे? चुटकियों में याद हो जाएगा। विंध्य में चंबल के पांव हैं। विंध्य मतलब विंध्य रेंज में चंबल यानी कि चंबल नदी, पांव हैं यानी कि जनपद पहाड़ियां। पांव से अगर आपको याद रहेगा तो आप आसानी से ऑप्शन में देखकर लगा सकते हैं कौन सी पहाड़ियों से वो निकलती है, जनपद पहाड़ियों से निकलती है। तो विंध्य में चंबल के पांव हैं। देखा कितनी आसानी से आपको समझ में आ गया। चलो तो ये बात हो गई यमुना चंबल के उद्गम की। अगर वहीं हम चंबल को देखें कि चंबल आखिर में जाकर यमुना में मिल रही है, जैसा कि हमें पता है, तो कहाँ जाकर मिलती है? ये इटावा के पास जाकर यमुना में मिल जाती है। साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट सिटी भी इस पर लोकेटेड है, इंदौर। याद रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण सिटी है। अगर इंपॉर्टेंट सिटी की बात करें चंबल पर तो इंदौर याद रखिएगा। और ये चंबल यमुना की क्या है? लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी। एक बार फिर से रिवाइज करवा रही हूँ, चंबल क्या है? यमुना की लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी, मतलब सबसे लंबी अगर सहायक नदी की बात करें हम यमुना की जो है तो वो कौन सी है? चंबल। चलिए अब अगर हम चंबल के कुछ फैक्ट्स की बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो चंबल के बारे में पेपर में अक्सर पूछ ली जाती हैं। तो पहली बात ये कि ये रेवाइंस बनाती है, यानी कि बीहड़ बनाती है, खड बनाती है। याद होगा बीहड़ खड वाली चंबल जो है ये वही है। और ये गली इरोजन करती है। देखो गली इरोजन, बहुत बड़े बड़े वर्ड्स आ गए हैं, रेवाइंस, गली इरोजन, कैसे याद करेंगे? देखो गली इरोजन को आप आसानी से समझ सकते हैं। इरोजन का मतलब क्या होता है? मिट्टी काटना या मिट्टी को हटाना। तो जो चंबल है ये मिट्टी काटती है और जब वो मिट्टी काटती है तो वो एकदम गली सी बनाती है। गली का मतलब जैसे गली छोटी पतली नाली की तरह गली होती है ना, तो बिल्कुल नाली की तरह ये मिट्टियों को काटती जाती है और स्ट्रक्चर बनाती है, जिसे हम क्या बोलते हैं? गली इरोजन, या आप कह सकते हैं नली अपरदन ये करती है। और वहीं पर ये क्या बीहड़ और खड बना देती है। आपको याद होगा एक पिक्चर आई थी पान सिंह तोमर, तो पान सिंह तोमर में जो खड और बीहड़ दिखाए गए थे वो यहीं से लिए गए थे, चंबल से।
चलिए, तो चंबल और जो इसके महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं वो क्या क्या है कि यहाँ पर नेशनल चंबल सेंचुरी भी है, जो कहाँ पर है, धौलपुर राजस्थान में है। चंबल तीन राज्यों से होकर गुजरती है, जिसे अभी हम आगे देखेंगे। ध्यान दीजिएगा, चंबल, अब कंफ्यूज मत होइएगा कि एमपी में तो ओरिजिन हुआ तो राजस्थान में कैसे चंबल सेंचुरी आ गई, ये क्लियर हो जाएगा अभी जब हम आगे देखेंगे। तो चंबल में क्या है, एक नेशनल चंबल सेंचुरी भी है जो कहाँ पर है, राजस्थान में है, और ये सेंचुरी अपने घड़ियाल्स के लिए बहुत फेमस है। लेकिन क्योंकि घड़ियाल्स अब क्या है, एंडेंजर्ड में आ चुके हैं, मतलब अगर इन पे ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया तो ये लुप्त हो जाएंगे, यानी कि ये एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। तो ये बात हो गई चंबल सेंचुरी को लेकर। अब अगर हम बात करें chambal river की, देखिए अगर मैं yamuna river को यहाँ से हटा दूं और चंबल का मैप आपको दिखाऊं तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। पूरी chambal river आपको दिख रही होगी यहाँ आसानी से। चंबल, इस मैप को देखकर आप आसानी से बता सकते हैं कि चंबल कितने स्टेट से होकर गुजरती है। तो सबसे पहले देखें तो मध्य प्रदेश है, दूसरा राजस्थान और तीसरा आता है उत्तर प्रदेश। अब हम आ जाते हैं चंबल की सहायक नदियों को पढ़ने। तो अभी तक हमने क्या क्या देख लिया, गंगा की सहायक नदी देखी, सबसे पहली सहायक नदी जो उसे दाएं तरफ से मिलती है यमुना। फिर हमने यमुना की सहायक नदियां देखी जिसमें हम सबसे पहले किसे पढ़ रहे थे, चंबल को। अब हम चंबल की सहायक नदियां पढ़ रहे हैं। चलिए, तो चंबल की अगर हम सहायक नदी बोले या फिर ये कह सकते हैं कि यमुना की हम सब tributaries पढ़ रहे हैं। तो अगर बात करें चंबल की, तो पहली चंबल को जो सहायक नदी मिलती है उसे वो है शिप्रा, उसके बाद आती है काली सिंध, फिर पार्वती और उसके बाद बनास। जो ट्रिक होगी वो भी इसी सीरीज में होगी ताकि आपको ये ना याद करना पड़े कि पहले कौन सी नदी मिलती है, फिर कौन सी मिलती है, फिर कौन सी। आपका हाफ वर्क मैंने कर दिया है, अब हाफ वर्क आपको करना है इसे याद करने में। चलिए, तो याद कैसे करेंगे शिप्रा, काली सिंध, पार्वती और बनास को। शिप्रा और काली पर चंबल बन है, शिप्रा और काली पर चंबल बन है। मेरे साथ बोलिए, देखिए शिप्रा और काली, काली का मतलब क्या है, काली सिंध, पर का मतलब यहाँ पर क्या है, पार्वती। और देखिए बीच में ये जो नदी आ रही है वो क्या सी होगी, चंबल होगी, और उसके बाद क्या आके मिल जा रही है, बनास मिल जा रही है। तो कैसे बोलेंगे, शिप्रा और काली पर चंबल बन है। देखो कितने आसानी से सारी चंबल की सहायक नदियां भी आपको याद हो गई, शिप्रा और काली पर चंबल वन है। अब हम इन्हीं सहायक नदियों को, इनके उद्गम, इनके बारे में हमें ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है, बस हमें ये पता होना चाहिए कि इनका उद्गम कहाँ से हो रहा है और ये चंबल में जाकर कहाँ कहाँ मिलती हैं। चलिए तो वो देख लेते हैं जल्दी से। अगर हम बात करें चंबल की सहायक नदियों की तो वो क्या थी, शिप्रा, काली सिंध, पार्वती और बनास। यानी कि आप ऐसे भी कह सकते हैं कि शिप्रा और काली सिंध पर चंबल बंद है। तो आसानी से अगर आप देखें काली सिंध और पार्वती, चंबल कहाँ से निकल रही थी, विंध्य से निकल रही थी। इसी तरह चंबल की दो सहायक नदियां जो काली सिंध और पार्वती है वो कहाँ से निकलती हैं, विंध्य से। तो आप कह सकते हैं काली और पार्वती कहाँ है, विंध्य में। काली और पार्वती, काली माई और पार्वती माँ कहाँ पर हैं? हमारे विंध्य में। इस तरह से भी आप इसे याद कर सकते हैं। जिनको ट्रिक की जरूरत है मैं उनके लिए दे रही हूँ ये। तो काली सिंध और पार्वती कहाँ से आती हैं? विंध्य से आती हैं। और चंबल भी मेरी कहाँ से आती है? विंध्य से आती है। मेन जो आपको याद करना है वो है बनास और शिप्रा नदी। तो बनास कहाँ से निकलती है? अरावली से। यहाँ पर आपने फिगर में देखा बनास किधर से आ रही है? राजस्थान से आ रही है। तो राजस्थान में ही कौन सी रेंज है? अरावली रेंज है। तो आप आसानी से याद कर सकते हैं बनास कहाँ से आती है? अरावली से आती है। वहीं शिप्रा की अगर हम बात करें तो शिप्रा कहाँ से आ रही है? देखो मध्य प्रदेश में आ रही है और यहीं पर क्या है? मालवा का पठार भी है। वैसे तो मालवा का पठार तीन राज्यों में है, आप मध्य प्रदेश में भी है, राजस्थान में भी है इसका कुछ हिस्सा, और कुछ हिस्सा इसका यूपी में भी पड़ता है। लेकिन जहां से शिप्रा निकल रही है वो कहाँ से आ रही है? मालवा के पठार से आ रही है। तो आप आसानी से देख सकते हैं बनास कहाँ से आई? अरावली से, ठीक है। और शिप्रा कहाँ से आ रही है? मालवा में धार डिस्ट्रिक्ट से। तो ये तो बात हो गई चंबल नदी की सारी सहायक नदियों के उद्गम की, यानी कि उनके ओरिजिन की, उनके सोर्स को लेकर। अब बात अगर हम करें एंड की इनके, यानी कि ये चंबल में कहाँ कहाँ मिलती हैं, तो जो बनास है ये सवाई माधोपुर राजस्थान में मिलती है। देखिए आप देख सकते हैं बनास राजस्थान की साइड से आ रही है, ठीक है। उसी तरह जो काली सिंध है ये कोटा में मिलती है, राजस्थान अगेन। पार्वती सवाई माधोपुर राजस्थान, और जो शिप्रा है ये भी, ये कहाँ मिलती है? मंदसौर डिस्ट्रिक्ट में आकर चंबल नदी से मिल जाती है। तो ये तो सारी बातें हो गई चंबल की और साथ साथ उसकी सहायक नदियों की। अब हम वो चीज पढ़ने जा रहे हैं जो पेपर में अक्सर पूछी गई है चंबल नदी को लेकर। चंबल से अगर वो ज्यादातर क्वेश्चन पूछता है तो वो गली इरोजन के बारे में पूछ सकता है, यानी कि नली अपरदन, बीहड़, खड, रेवाइंस के बारे में पूछ लेता है। साथ साथ इन डैम्स को जो चंबल पर स्थित हैं या चंबल पर लोकेटेड हैं, इन्हें वो नॉर्थ से साउथ लगाने के लिए या फिर साउथ से नॉर्थ लगाने के लिए दे देता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला अगर हम बात करें तो गांधी सागर है चंबल पे, बिल्कुल जहाँ से ये ओरिजिनेट हो रही है, जब इसका उद्गम हो रहा है चंबल का, उससे थोड़ी सी आगे चलकर हमें गांधी सागर मिलेगा। फिर ये गांधी सागर के बाद गांधी सागर पर ही जो डैम है चंबल पर, उसे हम गांधी सागर डैम के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद राणा प्रताप सागर, जिसपे राणा प्रताप डैम बना हुआ है। फिर जवाहर सागर, जिस पर जवाहर सागर डैम है। और एट लास्ट जब ये राजस्थान में होती है कोटा के पास, वहां पर एक कोटा बैराज है। बैराज बताया गया था, बैराज वो है जिससे आप किसी भी नदी का पानी के जो फ्लो है उसे आप कंट्रोल कर सकते हैं। एक आर्टिफिशियल बैरियर है बैराज। तो ये चारों चीजें हैं, इसे आप कैसे याद करेंगे आसानी से? गांधी राणा गांधी राणा जवाहर को मिले, कितनी आसानी से याद होगा। गांधी, गांधी सागर सिंपल है, राणा जी रा, राणा प्रताप, जवाहर से जवाहर सागर, को का मतलब है कोटा, बैराज मिले, ठीक है। तो गांधी राणा जवाहर को मिले। तो आसानी से आप इसे याद कर सकते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखिएगा पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इन्हें डायरेक्ट लगाने के लिए दे देता है वो नॉर्थ से साउथ। चलिए, तो ये तो बात हो गई चंबल पर जो भी मेजर डैम्स लोकेटेड हैं। अब अगर हम बात करते हैं यमुना में चंबल के बारे में, तो वो हमारा पूरा हो गया, जिसमें हमने देखा कि जो चंबल है वो कहाँ से निकलती है, साथ साथ हमने चंबल की सहायक नदियों की बात करी। अब हम यमुना की अगली सहायक नदी पे चलते हैं जो चंबल के बाद उसे मिलती है, यानी कि सिंध। फिर हम पढ़ेंगे बेतवा और उसके बाद केन। यही तीन सहायक नदी हमारी बची हैं। यमुना, याद कीजिए ट्रिक क्या थी, यमुना की चेन में चंबल, सिंध, बेतवा, केन। तो चंबल हम लोगों ने कवर कर लिया और अब हम कहाँ मूव ऑन करते हैं, सिंध, बेतवा और केन पर। तो अगर हम सिंध की बात करें तो ये मालवा के पठार से निकलती है और बेतवा विंध्य रेंज से निकलती है। इसी तरह जो केन है ये बुंदेलखंड रीजन में निकलती है। ध्यान दीजिए बुंदेलखंड रीजन एमपी यूपी के बॉर्डर पर ही है, वहां से ये निकल रही है केन कैमूर हिल्स से। और कैमूर हिल्स में भी अगर हम एक एग्जैक्ट लोकेशन की बात करें तो वो है जबलपुर डिस्ट्रिक्ट, जो कहाँ पर है, एमपी में है। ज्यादातर जो यमुना की सहायक नदी है, यमुना की जो सहायक नदी है वो कहाँ से आ रही हैं, एमपी से ही आ रही हैं। जैसे सिंध आपने देखा मालवा के पठार से, एमपी भले ही ये राजस्थान और यूपी में भी है मालवा का पठार, लेकिन जिस स्थान से या जिस एरिया से मेरी सिंध निकल कर आ रही है वो कहाँ पर है, एमपी में है। उसी तरह बेतवा विंध्य रेंज से, यानी कि again MP, Ken Kaimur hills again in MP. लेकिन जब इनके एंड की बात अगर हम करते हैं, यमुना की जितनी भी सहायक नदियों का ओरिजिन था, फिर चाहे वो चंबल ही हो, वो सब कहाँ से आई, मध्य प्रदेश से आई। लेकिन जब वो यमुना में मिलेंगी तब वो कहाँ आकर मिलती हैं, उत्तर प्रदेश में। जैसे सिंध हमारी जालौन डिस्ट्रिक्ट पे मिलती है, बेतवा हमीरपुर में और केन फतेहपुर में आकर यमुना से मिल जाती है। तो ये थी पूरे yamuna river system की बात, जिसमें हमने यमुना के बारे में पढ़ा, उसके कुछ फैक्ट्स देखे और साथ साथ यमुना की सहायक नदियों को भी देखा। अब चलते हैं गंगा की उस सहायक नदी पर जो यमुना के बाद उसे आकर मिलती है, यानी कि हमने इलाहाबाद तक हम लोग पहुंच चुके हैं, प्रयागराज पहुंच चुके हैं, गंगा यमुना का संगम हो गया है। अब जो अगली यानी कि दूसरी सहायक नदी जो उसे दाएं हाथ से आकर मिलेगी वो कौन सी है, तमसा नदी। तो तमसा नदी के अगर हम उद्गम की बात करें तो तमसा नदी कहाँ से निकलती है, तामकुंड से निकलती है, कैमूर रेंज में। आ, कैमूर रेंज से कंफ्यूज मत होइएगा, कहीं पर कैमूर हिल्स है और कहीं पर कैमूर रेंज है। जब हम विंध्य रेंज को आगे बढ़ा देते हैं, यानी कि नॉर्थ ईस्ट की तरफ जब हम विंध्य रेंज को बढ़ाते हैं आ, तो उसे ही हम कैमूर रेंज के नाम से जानते हैं। डिटेल देखने के लिए आप माउंटेन रेंजेस वाली वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। चलिए, तो ये हो गया तमसा नदी का आ, उद्गम जो कहाँ से है, तामकुंड से है। कैसे याद करेंगे, त से तमसा, तमसा ताम्र से निकलती हैं, तो तमसा ताम्र मतलब तामकुंड से निकलती हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट जो इसके बारे में अगेन मैं आपको रिवाइज करा रही हूँ, तमसा को ही हम टोन्स नदी के नाम से जानते हैं। कंफ्यूज मत कीजिएगा, ये टोन्स गंगा की सहायक है जिसे हम तमसा भी कहते हैं। वहीं एक और अभी हमने टोन्स पढ़ी जो यमुना की सहायक थी और साथ साथ यमुना की लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी भी थी। ठीक है, तो ये बात हो गई तमसा के बारे में। साथ साथ एक अयोध्या अयोध्या में भी एक तमसा नदी है, कंफ्यूज मत होइएगा, वो तमसा अलग है, ये तमसा अलग है। देखिए दो चीजें क्लियर हो रही हैं, इसी तमसा का दूसरा नाम टोन्स है। ओके, ये टोन्स को यमुना वाली टोन्स से कंफ्यूज मत करना, क्योंकि ये वाली टोन्स कहाँ पर है, ये वाली टोन्स गंगा की सहायक है, जबकि यमुना में जो टोन्स है वो कौन सी है, यमुना की सहायक है। साथ साथ अयोध्या के पास भी एक तमसा नदी बहती है, वो छोटी है, ये वाली तमसा नदी बड़ी है और मेजर है, तो आपको बस इसी को याद रखना है जो गंगा में आकर मिलती है सिरसा के पास। ठीक है, तो ये तो सारी बात हो गई इस तमसा नदी की। साथ साथ ये एमपी और यूपी में बहती है, जबकि वो वाली तमसा जो अयोध्या के पास है वो सिर्फ यूपी के लिए ही है, सिर्फ यूपी में बहती है। तो ये बात हो गई तमसा की। और टोन्स रिवर भी आप साथ साथ इसे कह सकते हैं क्योंकि इसका दूसरा नाम क्या है, टोन्स। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें जो टोन्स नदी के बाद अब हम चलते हैं, यानी कि तमसा नदी के बाद अगर हम आगे चलें तो गंगा मेरा यूपी और बिहार का बॉर्डर क्रॉस कर रही है। वहां पर एक नदी आकर दाएं तरफ से यानी कि राइट हैंड तरफ से मिलती है आकर, जिसे हम किस नाम से जानते हैं, karmanasa नदी के नाम से जानते हैं, जो यूपी और बिहार का बॉर्डर भी बनाती है। क्वेश्चन पूछ लेता है यूपी बिहार का बॉर्डर बनाने वाली गंगा की सहायक नदी कौन सी है, तो वो है karmanasa नदी। karmanasa की अगर हम बात करें तो ये कैमूर डिस्ट्रिक्ट से निकलती है बिहार में, और ये जब गंगा में मिल रही है तो एक तरफ इसके गाजीपुर है जो उत्तर प्रदेश में आ जाएगा और दूसरा चौसा। चौसा को आप याद कर सकते हैं, चौसा जो बिहार में है इसे आप याद कर सकते हैं, जो बैटल ऑफ चौसा हुआ था हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसे याद कर सकते हैं। बैटल ऑफ चौसा जो 1539 में हुआ था वो इसी karmanasa नदी के किनारे पर हुआ था। तो ये बात हो गई गंगा की तीसरी सहायक नदी की जो दाएं हाथ से आकर उसे ज्वाइन करती है। आगे अगर हम देखें तो सोन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, साथ साथ गंगा की सहायक नदियों की भी अगर हम बात करें तो। अगर सोन की बात करें तो जो ये गंगा जा रही हैं, अभी तक हमने गंगा में यमुना मिला दी है, उसके बाद हमने तमसा नदी मिलाई जिसे हम टोन्स भी कहते हैं, और karmanasa. चौथी जो गंगा की सहायक नदी जो उसे दाएं तरफ से मिलती है वो क्या है, सोन नदी है। सोन नदी की अगर हम बात करें तो सोन अमरकंटक के पठार से निकलती है। आप कह सकते हैं अमरकंटक प्लेटो से भी निकल रही है सोन नदी, साथ साथ मैकाल हिल्स के नाम से भी आप उसे जान सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, सतपुड़ा रेंज को जब हम नॉर्थ ईस्ट की तरफ बढ़ाते हैं यानी कि उत्तर पूर्व की तरफ बढ़ाएंगे तो सतपुड़ा महादेव और मैकाल के नाम से जानी जाती है। मैकाल रेंज का ही सबसे ऊंची चोटी की अगर हम बात करें तो वो अमरकंटक के नाम से भी जानी जाती है। इसके लिए भी आप माउंटेन रेंज वाली वीडियो को कंसल्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं सोन रिवर के उद्गम को लेकर, यानी कि सोन के ओरिजिन को जो कहाँ से हो रहा है, अमरकंटक के पठार से हो रहा है। अमरकंटक के पठार से चारों तरफ नदियां निकलती हैं, लेकिन जो इस पर क्वेश्चन बनता है पेपर में और जो अक्सर पूछा भी गया है वो ये है कि अमरकंटक से दो नदियां निकलती हैं, एक जो उत्तर की तरफ जाती है और एक वो जो पश्चिम की तरफ जाती है। आ, मैं दोबारा बता रही हूँ, two rivers originate from Amarkantak, one flows towards the north and one moves towards the west of the Amarkantak plateau. Name that river. एक नदी का नाम दिया होता है, दूसरी नदी का नाम वो पूछ लेता है। तो जो दो नदियां हैं इंपॉर्टेंट, निकलती तो सारी तरफ है नदियां, लेकिन जो दो नदियां ज्यादातर पेपर में पूछी गई हैं वो क्या है, सोन जो अमरकंटक से नॉर्थ की तरफ बहती है और गंगा में मिल जाती है, और जो दूसरी नदी है वो है नर्मदा नदी जो अमरकंटक से पश्चिम में बहती हुई एस्चुरी बनाती हुई कहाँ चली जाती है, अरब सागर में, यानी कि अरेबियन सी में चली जाती है। ध्यान दीजिएगा, नर्मदा अरेबियन सी में चली जा रही है और जो अमरकंटक से उत्तर की तरफ यानी कि नॉर्थ की तरफ जो सोन नदी जा रही है वो गंगा की एक महत्वपूर्ण सहायक नदी है। तो अमरकंटक से निकलती है सोन, याद कैसे करेंगे, सोन अमर है, सिंपल। सोन क्या है, अमर क्या है, आसानी से याद हो गया। इतने सारे फैक्ट्स बताए मैंने अमरकंटक से जुड़े तो आपको आई होप याद हो गया होगा, लेकिन फिर भी अगर जिसको ट्रिक चाहिए उसके लिए क्या है, सोन अमर है, सो इजी। चलिए, ग्रास में ये कहाँ, गंगा में कहाँ आकर मिल जाती हैं, पटना के पास, क्योंकि अब ये हम आ गए हैं, जैसे ही हमने karmanasa नदी को पार किया तो जितनी भी नदी गंगा में दाएं हाथ से मिलेंगी वो सब कहाँ मिलेंगी, उसे बिहार में आकर मिलेंगी। तो कौन सी नदी मिल, तो सोन कहाँ मिलती है, बिहार में पटना के पास गंगा में आकर मिल जाती है। अब बात करते हैं गंगा की की जो सहायक नदी सोन है उसकी सहायक नदियों की। तो अगर हम सोन की सहायक नदियों को देखें, इन्हें डिटेल में नहीं पढ़ना है, इनके बस नाम ध्यान दीजिएगा। जोहिला है, गोपट, रिहंद और नॉर्थ कोयल। जोहिला, गोपट, रिहंद और नॉर्थ कोयल। याद कैसे करेंगे, जो गोरी कोयल सोने की है, जो गोरी कोयल सोने की है। जो का मतलब है जोहिला से, गो का मतलब गोपट, री का मतलब रिहंद और कोयल इज नॉर्थ कोयल, सोने की का मतलब सोन से है। तो ये बात हो गई सोन की सहायक नदियों की। साथ साथ यहाँ पर एक बहुत जरूरी चीज याद रखिएगा, रिहंद पर एक डैम है, रिहंद डैम, उसको भी बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। जब हम सारी नदियां कवर कर लेंगे उसके बाद हम डैम प्रोजेक्ट्स की बात करेंगे। अभी के लिए आप बस इतना याद रखिएगा कि रिहंद पर एक डैम है, रिहंद सोन की बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सहायक नदी है जिस पर एक डैम भी बना हुआ है जो रिहंद डैम के नाम से जाना जाता है। साथ साथ नॉर्थ कोयल याद रखिएगा, क्योंकि एक और नदी अभी हम पढ़ेंगे साउथ कोयल जिसका नाम होगा, तो कंफ्यूज मत होइएगा। साउथ कोयल हम तब डिस्कस करेंगे जब हम प्रायद्वीपीय नदियां पढ़ेंगे, लेकिन जो सोन की सहायक नदी है वो कौन सी है? नॉर्थ कोयल। तो ये बात हो गई सोन की। कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं सोन के बारे में। अगर हम बात करें सोन की, तो सोन पर एक सोन की सहायक नदी पर हमने अभी डैम की एक चर्चा करी थी जो क्या था? रिहंद डैम। इसी तरह अगर हम सोन नदी की बात करें तो सोन नदी पर भी एक डैम बना हुआ है जिसे हम बाण सागर के नाम से जानते हैं। साथ साथ अगर हम सोन के स्टेट्स देखें कि सोन कितने राज्यों से होकर गुजरती है, तो वो है छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड और बिहार। बहुत ध्यान दीजिएगा क्योंकि अमरकंटक से निकल रही है और जो अमरकंटक है वो एमपी और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पर है। तो छत्तीसगढ़ हो गया, एमपी, यूपी, झारखंड और बिहार, जिनसे हमारी सोन नदी होकर गुजरती है। अब आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है सोन नदी का, वो ये है second largest Ganga southern tributary. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, मैं फिर से बता रही हूँ। Second largest Ganga southern tributary मतलब दक्षिण से मिलने वाली गंगा की सहायक नदियों में दूसरी लार्जेस्ट जो सहायक नदी है वो कौन सी है? सोन है। दूसरी, ध्यान दीजिएगा, जब हमने यमुना पढ़ा था तब हमने पढ़ा था second largest tributary of Ganga, क्या थी? Yamuna. Second largest tributary of Ganga हमने क्या बोला था? यमुना को बोला था। जबकि हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं? Second largest Ganga southern tributary, मतलब जब हम सारी गंगा की सहायक नदियों को देखेंगे तो दूसरे नंबर की सबसे लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी कौन सी होगी? यमुना। जब सारी सहायक नदियों की बात होगी, ना दाएं ना बाएं, हम ना राइट की बात कर रहे हैं ना लेफ्ट की बात कर रहे हैं, हम सारी tributaries को अगर लेके चलें तो सबसे बड़ी कौन सी होगी? मेरी सेकंड सबसे बड़ी कौन सी होगी? यमुना। लेकिन जब हम सिर्फ दक्षिण वालों की बात करेंगे, गंगा से मिलने वाली वो नदियां जो दक्षिण से उसे मिलती हैं, या हम बात करें कि राइट हैंड साइड से दाएं तरफ से जो गंगा में नदियां मिलती हैं उनमें सबसे लार्जेस्ट नदी की अगर हम बात करें सेकंड लार्जेस्ट की, तो वो कौन सी होगी? सोन। और फर्स्ट लार्जेस्ट कौन सी है जो राइट हैंड साइड से मिल रही है? यमुना। सेकंड लार्जेस्ट कौन सी होगी जो राइट हैंड साइड से मिल रही है? सोन। लेकिन जब हम ओवरऑल बात करेंगे तो सेकंड लार्जेस्ट क्या आएगी? यमुना। आई होप कि अब आपको दोनों बातें क्लियर हो रही होंगी। जब हम ओवरऑल बात कर रहे हैं सारी गंगा की सहायक नदियों में तो यमुना उसकी सेकंड लार्जेस्ट, ओके। लेकिन अगर सिर्फ हम राइट हैंड वाली नदियों की बात करें जो गंगा से मिल रही हैं दाएं हाथ से, तो उसमें सबसे पहले कौन सी है? यमुना, और दूसरे नंबर पे कौन सी है? सोन। किसमें लार्जेस्ट, मतलब पानी लेकर आने में दाएं हाथ से मिलने वाली सारी नदियों में सबसे ज्यादा पानी यमुना लेकर आती है और दूसरे नंबर पर सोन नदी लेकर आती है। लेकिन अगर हम बात करें कि गंगा की सारी सहायक नदियों में, तो यमुना दूसरे नंबर पर ऐसी नदी है जो सबसे ज्यादा पानी उसमें लाकर डालती है, जब हम सारी सहायक नदियों की बात करेंगे। चलिए, तो ये बात हो गई सोन के फैक्ट की, और इस पे ज्यादा ध्यान भी दीजिएगा। चलिए, अब अगर हम अगली देखें तो हमने कर्मनासा देख ली, हमने सोन देख ली। नेक्स्ट जो हमारी आती है वो कौन सी आती है? पुनपुन नदी आती है। पुनपुन नदी जो है ये छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें तो ये पलामू डिस्ट्रिक्ट झारखंड से निकलती है और गंगा में पटना के पास आकर मिल जाती है। इसके लिए आप बस इतनी ही जानकारी रखिएगा। पुनपुन कहाँ से निकलती है, इंपॉर्टेंट नदी है छोटा नागपुर के पठार से, specifically from the Palamu district in Jharkhand, और गंगा में पटना के पास आकर मिल जाती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें फाल्गु नदी, बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी, साथ साथ रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से भी, क्योंकि अगर हम बात करें फाल्गु नदी की, अगर हम बात करें तो फाल्गु नदी को हम निरंजन नदी के नाम से भी जानते हैं, जिसे आप निरंजना भी कह सकते हैं। अगर आपको पता हो तो बुद्ध को जो ज्ञान प्राप्त हुआ था वो इसी नदी के किनारे, यानी कि निरंजना नदी के किनारे, यानी कि फाल्गु नदी के किनारे ज्ञान प्राप्त हुआ था, और ये पुनपुन नदी से आकर मिल जाती है। साथ साथ इसी फाल्गु नदी के किनारे बहुत इंपॉर्टेंट सिटी लोकेटेड है, जिसे हम गया के नाम से भी जानते हैं। गया, जहाँ पर लोग अपना पिंडदान करने के लिए जाते हैं, तो गया कहाँ पर है, किसके बैंक्स पर है? फाल्गु नदी के किनारे पर ही गया लोकेटेड है। गया और बोध गया, ध्यान दीजिएगा। तो इसका हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू भी है और साथ साथ रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू। चलिए, तो ये तो बात हो गई गंगा की सारी सहायक नदियों की जो हमें देखनी थी। अगर हम राइट हैंड साइड से चल रहे थे, स्टार्टिंग हमने सबसे पहले यमुना से करी, उसके बाद हम चले तमसा नदी पर जिसे टोन्स भी हमने कहा, फिर कर्मनासा, उसके बाद सोन, फिर पुनपुन और फाल्गु। ये तो सारी नदी अब हमने कवर कर ली है गंगा की, जो उसके दाएं हाथ से मिल रही थी। साथ साथ अगर आप इस मैप को देखें तो देखिए यहाँ दो और नदी मिलती हैं आपको, एक मयूराक्षी नदी और एक दामोदर नदी। ध्यान दीजिएगा, ये दोनों नदी गंगा की सहायक नदी नहीं है। गंगा की सहायक ना होकर ये किसकी सहायक है? जब गंगा फरक्का बैराज के बाद दो हिस्सों में टूट जा रही है, मतलब जब उसकी एक डिस्ट्रीब्यूटरी, एक वितरिका बन जाती है हुगली, तो ये उसकी सहायक नदियां हैं मयूराक्षी और दामोदर। और इन्हें हम कब पढ़ेंगे? जब हम ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम की बात करेंगे, यानी कि जब हम गंगा को पद्मा के, गंगा का जो पद्मा का रूप है उसके बारे में पढ़ेंगे और साथ साथ उसी में हम लोग हुगली को भी डिस्कस करेंगे। तो इसी के साथ आपका जितना भी गंगा का राइट हैंड से मिलने वाली tributaries थी, मतलब गंगा की वो सहायक नदियां जो उसे दाएं तरफ से मिलती हैं, वो हमने कवर कर ली हैं। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में गंगा की वो सहायक नदियां पढ़ेंगे जो कहाँ से आती हैं, लेफ्ट हैंड से उसके मिलती हैं, यानी कि हम रामगंगा से शुरू होकर कहाँ तक जाएंगे, महानंदा तक जाएंगे। तो इसी तरह हमारा पूरा गंगा रिवर सिस्टम कंप्लीट हो जाएगा। सो आई होप कि आज का वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। साथ साथ जो short tricks दिए गए हैं आप उन्हें रिवाइज कीजिएगा सो दैट वो और अच्छे से आपको क्लियर हो जाए। Till then take care, good bye, thank you.